दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बात करूँगी फिल्म जगत के सबसे डाशिंग हैंसम एक्टर पहले ही मैन धर्मेंद रखी जट यमला पगला दिवाना हो रब्बा इतिसी बात न जाना जी हां यमला जट धर्म सिंग देवल जन्म से पंजाबी तरवियत से पंजाबी इनका जन्म हुआ आठ दिसंबर 1935 को लुध्याना जिले के नसलाली गाओं में धर्मिंद्र के पिता लुध्याना जिले के लाल टॉन कला गाओं में हेड मास्रट थे यही से स्कूली शिक्षापूरी की धर्म सिंग देवल ने पिता केवल किशन सिंग देवल और माता सत्वन कौर देवल के बेटे धर्म सिंग देवल ने एंटरमीडियर की पढ़ाई पूरी की रामघडिया कॉलेच भगवाडा से 1952 में जीते ही लेंगे बाजी हम तुम जी हाँ एक बाजी जीती धर्मेंडर ने अपनी मंजिल को पाने के लिए वो बाजी थी फिल्म फैर का न्यू टैलेंट अवाड़ घर में पिता का बहुत विरोध था लेकिन मा की सपोर्ट ने उनकी मुंबई की राह आसान की फिल्म एक्टर बनना चाहते थे वो लेहाजा धर्मेंडर मुंबई आ गये लेकिन फिल्मों में प्रवेश इतना आसान नहीं था एक लंबा संगर्श था जिंदगी के हर इम्तिहान में पास होने की एक जिद वो लेकर ही आये थे वो जिंदगी के खेल को हर हाल में जीतना चाहते थे मुंबई आने के बाद धर्मेंडर ने अपने संगर्श को दिन रात जारी रखा आखिर उनके संगर्श को एक पड़ाव मिला 1960 में जब निर्माता निर्देशक अरजुन हिंगो रानी ने उन्हें बत और हीरो अपने फिल्म में ले लिया फिल्म थी दिल भी तेरा हम भी तेरे 1961 में सहनायक के रूप में नज़र आए फिल्म बॉइफ्रेंड में अब फिर तो धर्मेंडर के जीवन का संगर्श हमेशा के लिए खत्म हो गया 1960 से 1967 के दौरान धर्मेंडर फिल्म इंडस्ट्री पर पूरी तरह से चाये रहे इस दौर में उनकी रोमैंटिक हिरो की छवी बनी और लगपक हर एक फिल्म हिट रही और संगीत सुपर हिट रहा 1960 से 1967 के दौर की उलेखने फिल्में इस तरह से हैं नूतन के साथ सूरत और सीरत बंदनी दिल ने फिर याद किया और दुल्हन एक रात की माला सिनहा के साथ अनपढ पूजा के फूल और बहारे फिर भी आएंगी नंदा के साथ आकाश दीप मुझे दर दे दिल का पता न था और सारा बानो के साथ आए मिलन की बेला और शातिर मीना कुमारी के साथ मैं भी लड़की हूँ पूर्णी मा फूल और पत्थर और काजल इसी दौर में धर्मेंद्र सहय अभिनिता के रूप में भी नजर आए बंदनी घर का चिराग और ममता फिल्म में दोस्तों थोड़ा सा पीछे हम चलते हैं 1966 की बात करते हैं ये वो दौर था जबकि धर्मेंद्र एक रोमेंटिक हीरो के रूप में स्थापित हो चुके थे हर फिल्म हेट हो रही थी लड़किया उनकी दिवानी हो चुकी थी इसी समय एक फिल्म आई फूल और पत्थर इसमें धर्मेंद्र ने रफटफ हीरो की भूमिका अदा की थी एक चोर के रूप में मीना कुमर के साथ वो इस फिल्म में आये थे लेकिन इस फिल्म ने एक नया मोड उनके फिल्मी करियर को दिया और यहां से शुरू हुआ एक्शन फिल्मों का सिलसला और 1971 आते आते धर्मेंद्र पूरी तरह से एक्शन हीरो के रूप में स्थापित हो गए वो फिल्म थी मेरा गाउं मेरा देश फिल्म फूल और पत्थर सुपर हिट रही थी और इसी फिल्म के लिए धर्मेंद्र पहली बार बेस्ट आक्टर कैटेगरी में फिल्म फैर एवार्ड के लिए नॉमिनेट होए थे इसी तरह बिल्कुल इसके उलट अनुपमा में धर्मेंद्र की रोमैंटिक इमेज को क्रिटिक्स ने बेहत्च रहा था बात है 1975 की जब धर्मेंद्र की फिल्म आई हेमा मालिमी के साथ तुम हसी मैं जवाँ इस फिल्म से शुरू हुई धर्मेंद्र की कॉमिक पारी जी हाँ उन्होंने अपने रोमैंटिक और एक्शिन हीरो के अवतार में कॉमेडी का तड़का भी लगा दिया और बन गए वर्स्ट टाइल फिर तो बस इस तरह की कई फिल्में आई दो चोर दिल लगी चुपके चुपके नौकर बीवी का और चाचा भतीजा दोस्तों धर्मेंद्र खुद भी मानते हैं और उनके फैंस का भी ये मानना है कि रिशिकेश मुखर्जी की फिल्म सत्यकाम में धर्मेंद्र ने अपने जीवन का सुरेश्ट अभिने किया और फिल्म शोले इनके जीवन की सबसे सफल फिल्म रही ड्रीम गल हैमा मालिनी के साथ धर्मेंद्र ने सभी के विरोध के बावजूद दूसरी शादी की धर्मेंद्रे प्रोडूसर बने अपने बेटे सनी देवल को लॉंच किया फिल्म घायल में बेटे बॉबी देवल को लॉंच किया फिल्म बरसात में देवल परिवार के सदस्यों की बीच जो प्यार है दोस्तों जो अपना पन है वो तो एक मिसाल है फिर उनकी फिल्म अपने हो यमला पगला दिवाना हो या यमला पगला दिवाना फिर से